congress को कर्नाटक में मिली जीत क्या दर्शाता है? 2024 में कांग्रेस लोकसभा चुनाव में, विधानसभा चुनाव में क्या अपनी परचम लहराएगी? जानिए राहुल गांधी की कुंडली से कि 2024 में कांग्रेस का कैसा रहेगा प्रदर्शन। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को मिली बड़ी जीत ने विपक्षियों की बोलती बंद कर दी है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 28 दिसंबर 1885 को हुई थी। इस पार्टी के प्रमुख नेता राहुल गांधी और priyanka gandhi अभी वर्तमान में हैं और इनकी माताजी हैं sonia gandhi जी। वर्तमान समय की बात करें तो इनकी कुंडली मजबूत अधिकार और पावर के, की ओर इशारा कर रहे हैं। इसके अलावा इस साल हुए शनि और शुक्र गोचर के फल भी कांग्रेस के पक्ष में जाते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन भले ही कर्नाटक राज्य की सत्ता कांग्रेस की झोली में डाल दी हो, लेकिन कांग्रेस की मुश्किलें तुरंत खत्म नहीं होने वाली हैं। पिछले दिनों बने राहु, सूर्य और गुरु की मेष राशि में युति और मंगल की स्थिति के प्रभाव से कर्नाटक में कुछ महीनों तक सरकार के अस्थिर रहने की आशंका है। पार्टी को लोगों से किया वादा करने में दिक्कत आ सकती है। आपको बता दें कि कर्नाटक की जीत में प्रियंका और राहुल गांधी की कुंडली जबरदस्त रही। राहुल गांधी की कुंडली में माइनस पॉइंट्स की बात करें तो इनकी कुंडली में चंद्रमा के मंदिर योग में फंसे हुए हैं। आपको बता दें कि जब कुंडली में चंद्रमा किसी भी भाव में अकेला बैठा हो, यानी उसके आगे पीछे या पीछे के भाव में कोई भी ग्रह न हो और चंद्रमा ग्रह के ऊपर किसी ग्रह की दृष्टि न हो, तो ऐसे में केमद्रुम योग का निर्माण होता है। इस योग के कारण संभव है कि यह कई बार दूसरों पर निर्भर रह जाते हैं और अपनी दूरदर्शिता का इस्तेमाल नहीं कर पाते, जिससे उनको नुकसान होता है। राहुल गांधी की कुंडली जानने से पहले Congress Party के बारे में आइए बता दें और जान लें। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को हुई थी। इसकी शुरुआत एक ब्रिटिश सिविल सेवक एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने दादा भाई नौरोजी और दिनशा वाचा के साथ मिलकर की थी। इस दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सत्र बॉम्बे में आयोजित, आयोजित किया गया था और 31 दिसंबर तक जारी रहा। इसे आज लोग Congress Party के नाम से जानते हैं। यह भारत की दो प्रमुख राजनीतिक दलों में से एक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद कांग्रेस भारत की राजनीतिक पार्टी बन गई। कुल मिलाकर आज़ादी से लेकर 2019 तक 17 लोकसभा चुनावों में से कांग्रेस ने 6 में पूर्ण बहुमत जीता है और 4 में गठबंधन का नेतृत्व किया।
अब राहुल गाँधी की कुंडली के बारे में जान लेते हैं कि राहुल गाँधी का जन्म 19 जून 1970 को दिन में दो बजकर अट्ठाईस मिनट पर नई दिल्ली में हुआ था। ऐसे में इनकी जन्म कुंडली ने उस वक्त तुला लग्न दो अंश पर और गुरु भी तुला राशि में दो अंश पर उदित हो रहा था। इनकी कुंडली में प्लस पॉइंट देखें तो लग्न वर्गोत्तम है और बृहस्पति भी वर्गोत्तम है। सातवें भाव यानी कुंडली के सातवें घर में योग कारक शनि है और लग्न का स्वामी शुक्र दसम भाव में बैठा है। इस शुभ स्थिति ने इनको एक उत्तम और राजघराने जैसा संपन्न परिवार प्रदान किया। जन्म लग्न में और नवमांश कुंडली दोनों में ही गुरु बकरी होकर विराजमान है। इनकी कुंडली में राहु पंचम भाव में, जबकि सूर्य और मंगल दोनों नवम भाव में विराजमान है। ऐसे में गुरु की दृष्टि राहु और सूर्य पर, मंगल पर है। राहुल गाँधी वर्तमान में राहु की महादशा में, गुरु की अंतर्दशा में 26 दिसंबर 2021 से चल रहे हैं। आपको बता दें कि जो 21 मई 2024 तक चलेंगे। इन्हीं ग्रह दशाओं के बीच नवंबर दिसंबर में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ तथा राजस्थान में चुनाव होंगे, जो राहुल गाँधी के लिए बेहद चुनौतीपूर्ण होंगे। वहीं आपको बता दें कि कर्नाटक में मिली जीत इनके लिए लाभकारी साबित हुआ है, लेकिन आने वाला समय इनके लिए थोड़े ठीक नहीं रहने वाले हैं। इसकी एक वजह यह है कि इस समय राहुल गाँधी मार्च से राहु की महादशा में गुरु की अंतर्दशा और शुक्र की प्रत्यंतर में चल रहे हैं, मतलब गुरु चंडाल योग अभुत्वक नामक ग्रहण योग में चल रहे हैं। शुक्र की यह प्रत्यंतर दशा 2 मार्च से 26 जुलाई 2023 तक है। प्रत्यंतर दशानाथ शुक्र इनकी कुंडली में लग्नेश होकर दसम भाव में विराजमान है, किंतु यह शुक्र दोनों ओर से पाप ग्रहों से घिरे हुए हैं। शुक्र एक ओर से केतु तो दूसरी ओर मंगल सूर्य से घिरा हुआ है। इससे पापकर्तरी दोष निर्मित हुआ है, जिसके प्रभाव से राहुल गाँधी को आगामी जुलाई तक बड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। विपक्ष इन्हें हर तरह से घेरने की कोशिश करेगा। वहीं इनकी कुंडली में शनि नीच राशि में है और वैवाहिक जीवन के कारक जो है, सुख के जो कारक ग्रह है, वह शुक्र पाप ग्रहों के बीच में फंसे हुए हैं। इसीलिए इनके जीवन में गृहस्थी के सुख की कमी दिखती है। इसके साथ ही इनकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति बताती है कि देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंच पाना इनके लिए थोड़ा बेहद कठिन है। इनकी कुंडली से वर्तमान स्थिति की बात करें तो दिसंबर 2021 से मई 2024 तक इनकी कुंडली में राहु में गुरु की दशा चल रही है, जो गुरु चंडाल दोष का सृजन किया है, जो ठीक नहीं है। इस कारण, इस दशा के कारण यह अनिर्णय की स्थिति में रहेंगे और कई बार गलत निर्णय लेकर अपना नुकसान करेंगे। इसमें 15 अक्टूबर से सूर्य जब तुला राशि में आएंगे और केतु के साथ जुड़ जाएंगे तब इनकी परेशानी और भी बढ़ेगी। 2024 में भी जब लोकसभा चुनाव होगा तब भी राहुल गाँधी जो है वह राहु में गुरु की दशा में चल रहे होंगे, जिससे 2024 में भी इनकी पार्टी को बहुत लाभ नहीं मिलेगा। ऐसी स्थिति में बाल सुलभता और भावुकता राहुल गाँधी के अंदर काफ़ी ज़्यादा रहेगी। लेकिन सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि ग्रह अनुकूल स्थिति में या फिर कहें कि एक सामान्य फलदायी स्थिति में तो राजनीतिक जीवन में राहुल गाँधी के संघर्ष की ओर अग्रसर करेगा। इस नवमांश चक्र में खराब ग्रह शनि, बुध और शुक्र उत्तरार्ध की जीवन में काफ़ी कमजोर होते जा रहे हैं। नवमांश चक्र वृश्चिक लग्न का है, जिसमें सूर्य खुद लग्न में एक जलीय राशि में होने के कारण अत्यधिक कमजोर है और वहां पर शनि काफ़ी प्रबल स्थिति में दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ एकादश भाव में शुक्र और सप्तम भाव में बुध काफ़ी मजबूत स्थिति में है, जो संघर्ष का सूचक है और इनके कुंडली में कठिनाई का सूचक भी है। पंचमेश गुरु द्वादश भाव में चर राशि में बैठे हुए हैं। आपको बता दें कि भले इन्होंने कर्नाटक में अपनी सरकार बना ली हो, लेकिन उपयुक्त दशाओं के कारण राहुल गाँधी मार्च 2024 तक अपने राजनीतिक जीवन में सफलता जो इनको जितनी मिलनी चाहिए उतनी नहीं मिलेगी। उन्हें संगठन एवं सत्ता दोनों में ही असफलताओं का सामना करना पड़ेगा। मार्च 2024 के बाद शुक्र की दशा में से वे अपने राजनीतिक जीवन में सफलता की ओर अग्रसर होंगे। आगामी लोकसभा चुनाव में वे पुनः सत्ता से दूर रहेंगे, किंतु कांग्रेस की स्थिति में आश्चर्यजनक रूप से सुधार आएगा एवं प्रमुख विपक्षी दल के नेता के तौर पर राहुल गाँधी की स्वीकार्यता मिलने में समय लग सकता है। अगर देखा जाए तो आने वाला साल 2024 में राहुल गाँधी की ग्रह दशा ठीक नहीं रहेगी, उनको अपने कार्य का पूर्ण लाभ नहीं मिलेगा। राजनीतिक क्षेत्र में उनके सामने कई तरह की समस्याएं उभर सकती हैं। इनके ग्रह दशाएं जो बता रही हैं वह राहुल गाँधी भले ही कर्नाटक में सरकार बना लिए हों कांग्रेस ने, लेकिन लोकसभा चुनाव 2024 में प्रधानमंत्री के पद तक पहुंचने में बहुत सारे परेशानियों से इन्हें रूबरू होना पड़ेगा। साथ ही इनके कई ग्रह ये बता रहे हैं कि आने वाले वर्षों में इनके पार्टी से बहुत सारे नेता अलग हो सकते हैं। इनको आगामी लोकसभा चुनाव तक सामाजिक कार्य अधिक करनी पड़ेगी एवं साथ ही जनता के बीच सद्भावना बनाए रखने की जरूरत होगी, तभी वे और उनकी पार्टी देश में कुछ बेहतर कर पाएंगे। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए नमस्कार।